हेलो दोस्तो मैं हूँ अबू और आप देख रहे हैं आपका फेरिट चैनल इसेंशिल्स आफ लाइफ दोस्तो ये जो आप देख रहे हैं ये देखिए मेरा ये केसर का बल्ब है जो मैंने लगाए थे आपको मैंने वीडियो भी बत दिया था अब लोड किया था और ये केसर का बल्ब इस घंबल में था ये पता नहीं किस बताकी किस वज़ए से तूड गया तो मैं आज इस लिए मैं नए घंबल के आया हूँ लगाने के लिए तो इसको मैंने मिट्टी में से निकाला देखिए गंबले से तो मेरे को देखके बड़ा ही अच्छा लगा इसमें देखिए कितने अच्छी रूट्स डेवलप हो गई हैं और साथ ही साथ दोस्तों इसमें प्लांट भी निकल रहा है यह देखिए अगर आप देख पा रहा तो इसको बेचिकले मैं शिफ्ट कर रहा हूँ दूसरे गंबले में इस वाले बल्ब को तो इस वाले गंबले में मैं शिफ्ट कर रहा हूँ इसमें मैंने देखिए कोको पीट मिलाया हुआ है कोको पीट के बाद इसमें कंपोस्ट भी है कंपोस्ट के साथ इसमें मिट्टी यह हो गया अब मैं इसमें थोड़ी मिस्ती और एड़ कर देता हूं इसको हटा देता हूं तापि डामेज नहीं तो यह हो गया तो यह हो गया तो इसमें छोटास हमें बीच में होल करूंगा और इसमें ही केसर का बल प्लांट करूंगा यह देखिए यह इसको याद रखिए कि नीचे नहीं दबाना है क्योंकि अल्रेडी स्प्राउटिंग स्टार्ट हो गई है ताकि यह आसानी से बाहर रहे और यह ग्रो कर जाए यह देखिए अब इसका जो है चोटा सा निकल रहा है वह बाहर रहना से तो बाकी मिट्टी आप दबा दीजिए सब तरफ से ताकि यह दासे ना बाद में पानी डालने के बाद और इसका शूट भी बाहर दिखता रहे है यह देखिए यह मैंने लगा दिया और अब इसमें मैं पानी डालूँगा तो दूस्तों इसमें पानी देने के लिए यह इसे अलका अलका परवारे से इस तरह देना है अब भर दीजिए क्योंकि अब पूरी में के ड्राई है तो वो पूरा पानी अब्जार्व हो जाएगा लिए इसके बाद आगे प्याद को जादा देने की ज़र्वाद हो रहे हैं तो कुझी अभी जड़ें भी है इसी वो ड्राई में रहेंगी तो सूथने गड़क यह पानी भर गया और इसका भी काम हो गया तो यह अपडेट आपको देनी थी बेसिकली केसर के बारे में और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप भी लगाईए केसर क्योंकि यह ग्रो कर सकता है यहां ठीक है दोस्तों थैंक यू वेरी मच